राजस्थान का स्कॉटलैंड या फिर पूर्वी राजस्थान का कश्मीर, इस शहर में एक ऐसा भूतिया पैलेस है जो दुनिया की सबसे खतरनाक जगहों में से एक है। तो क्या है इस शहर की पूरी सच्चाई, इस वीडियो में हम जानेंगे। दोस्तों, ये वीडियो आप किस शहर से देख रहे हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ, ताकि आने वाली वीडियो आपके शहर की हम बना सकें। और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, ताकि हम आपके लिए नई नई वीडियो बना सकें। सबसे पहले हम इतिहास के पन्नों को पलट कर देखें तो अलवर शहर महाभारत काल में मत्स्य जनपद का अंग था। इस जनपद की राजधानी बैराट थी, जो वर्तमान में जयपुर में स्थित है। प्राचीन काल में साल्व जाति का यह क्षेत्र हुआ करता था और इसी के कारण इसका पुराना नाम साल्वपुर था। सन ग्यारह में भारत में एक फरिश्ता आया था। उसने एक अरबी भाषा का शब्द दिया अलवर। जी हाँ दोस्तों, अलवर एक अरबी शब्द है। अलवर की स्थापना 1775 में राव प्रताप सिंह के द्वारा की गई थी। वर्तमान में alwar Rajasthan का एक महत्वपूर्ण औद्योगिक नगर है तथा आठवां सबसे बड़ा नगर है। अलवर का पहनावा राजस्थानी ही है, जिसमें धोती, कुर्ता और साफा पुरुष द्वारा पहना जाता है और महिलाएँ लहंगा और लुगड़ी पहनती हैं। वहीं एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता देता हूं कि भपंग वाद्य यंत्र राजस्थानी लोकगीत की पहचान है और ये मेवाती संस्कृति की धरोहर भी है। इस वाद्य यंत्र के उस्ताद जहूर खान मेवाती माने जाते हैं। इनकी बहुत ही रोचक कहानी है। सालों पहले मेवाती जी बीड़ी बेच रहे थे और ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए भपंग बजा रहे थे। उस समय अभिनेता दिलीप कुमार अलवर में शूटिंग कर रहे थे। उन्होंने मेवाती जी को भपंग बजाते हुए सुन लिया। उनसे प्रभावित होकर दिलीप जी ने उन्हें बॉलीवुड ले गए और बाद में उन्होंने कई फिल्मों में पार्श्व संगीत तैयार किया, जिसमें गंगा जमुना, नया दौर, आंखें प्रमुख थे। उन्होंने देश के बाहर भी अपना प्रदर्शन किया। वहीं अगर अलवर के भौगोलिक स्थिति की बात करें तो यह 8380 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। अलवर की जनसंख्या छत्तीस लाख इकहत्तर हजार नौ सौ निन्यानवे है और यहाँ की साक्षरता दर है इकहत्तर दशमलव छः आठ परसेंट। अगर हम बात करें अलवर में घूमने के लिए आए तो कौन सी जगह आप घूम सकते हैं। सबसे पहले हमारे सामने आएगा भानगढ़ किला। अलवर जिले की अरावली पर्वतमाला में sariska abhyaran पर स्थित है ये किला। ढलान वाले इलाके में पहाड़ी के तल पर बसा हुआ है, जो देखने में बहुत ही भयानक लगता है। भानगढ़ किला अलवर शहर का बेहद ही प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है, जो भूतिया किस्सों की वजह से सबसे ज्यादा चर्चा में बना रहता है।
भानगढ़ किला यहाँ होने वाली घटनाओं की वजह से सबसे ज्यादा फेमस है। कोई भी इस किले के अंदर अकेला जाने से डरता है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि एएसआई ने किले में रात के समय पर्यटकों को तथा स्थानीय लोगों को प्रवेश करने से रोका है। उसके बाद दोस्तों alwar में एक खूबसूरत झील भी है जो आपको मंत्रमुग्ध कर देती है। सिलीसेढ़ झील alwar शहर का एक अद्भुत टूरिस्ट डेस्टिनेशन है जो कई मजेदार गतिविधियों और व्यूज से भरा हुआ है। सिलीसेढ़ झील सात वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैली हुई है। यहाँ आने वाले पर्यटकों और यात्रियों को तरोताजा कर देती है। यह झील एक प्रसिद्ध पिकनिक स्पॉट है जो पर्यटकों द्वारा बेहद पसंद किया जाता है। दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट जरूर करें। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। sariska abhyaran के बारे में हमने आपको बता दिया है। ये फैला हुआ है 8000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में। यह अभ्यारण्य खास करके मैदान, शुष्क प्रपति वन, चट्टानों को कवर करती हैं, जिसको अब हम सरिस्का टाइगर रिजर्व के रूप में भी जाना जाता है। ये रणथंभौर को सफलतापूर्वक स्थानांतरित करने वाला पहला बाघ अभ्यारण्य है और यहाँ पर तांबे जैसे खनिज संसाधनों की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। सरिस्का इतिहास प्रेमियों के साथ-साथ प्रकृति प्रेमियों और वन्य जीव उत्साही लोगों के लिए alwar शहर में घूमने की सबसे अच्छी जगह में से एक माना जाता है। फिर दोस्तों सरिस्का पैलेस है, जिसका निर्माण महामहिम राजा जयसिंह द्वारा अठारह में करवाया गया था। भव्य सरिस्का पैलेस alwar शहर में देखने की सबसे अच्छी जगह है, जिसका भी रख रखाव अच्छे से नहीं हो रहा है, यह सुनने में आया है। alwar में घूमने की एक केसरोली भी जगह है। केसरोली alwar के दुर्लभ होटलों में से एक है, जो चौदहवीं शताब्दी में अस्तित्व में आया। हिल फोर्ट केसरोली उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छी जगह है जो अपने शहर से दूर हफ्ते भर की छुट्टी मनाने के लिए किसी जगह को तलाश कर रहे हैं। नीमराना का हिल फोर्ट केसरोली एक शानदार प्राचीन विरासत महल है जो किसी भी इतिहास में वापस ले आता है। इस होटल में एक बड़ा स्विमिंग पूल है और सुंदर बगीचे के साथ कई शानदार सुविधाएं भी आपको मिलती हैं। सिटी पैलेस alwar में देखने की सबसे अच्छी जगहों में से एक है, जिसको विनय विलास महल भी कहा जाता है। ये महल मुगल और राजस्थानी डिजाइन के सुंदर मिश्रण के साथ वास्तुकला का एक चमत्कार है, जो शाही जीवन शैली की झलक देता है। सिटी पैलेस की दीवार, छत, भित्ति चित्र और मिरर वर्क पर इस महल का बेहद आकर्षित करता है। नीलकंठ महादेव मंदिर टाइगर रिजर्व से लगभग 30 किलोमीटर दूर कुछ मंदिरों का एक समूह है जो लगभग खंडर बन चुका है, लेकिन आज भी यहाँ के राजस्थानी लोग परिसर में स्थिति कई मंदिरों में विश्वास करते हैं। नीलकंठ मंदिर अपने धार्मिक महत्व और उत्कृष्टता, पत्थर की नक्काशी और यहाँ के हरे भरे जंगलों के लिए alwar का एक प्रमुख स्थल है। मोती डूंगरी मूल रूप से अठारह में बनाया गया था, ये वर्ष 1928 तक alwar के शाही परिवार का मुख्य निवास था। 1928 के बाद महाराजा जयसिंह ने पुराने महल को हटाने का फैसला लिया और उसके बाद इस जगह पर शानदार इमारत बनाई गई। विजय महल alwar शहर के केंद्र में 10 किलोमीटर दूरी पर स्थित है और alwar की सबसे खास पर्यटन स्थलों में से एक बताया जाता है। विजय पैलेस को जुनूनी राजा जयसिंह ने अपने जुनून के परिणाम स्वरूप बनवाया था। राजा जयसिंह वास्तुकला के संरक्षक थे और उन्हें खूबसूरत महल बनाने का जुनून था। विजय महल झील के पास सुंदर दुर्ग माना जाता है। इस महल में 105 कमरे हैं जो इसे इतना भव्य दिखाता है। फिर दोस्तों पांडु पोल है, इसके बाद मूसी महारानी की छतरी है जो काफी पुरानी है। राजस्थान के राजपूत वास्तुकला में गर्व है और सम्मान का चित्रण करने के लिए आमतौर पर छतरियों का उपयोग किया जाता था। महाराजा बख्तावर सिंह और उनकी रानी मूसी शाही समाधि तो इस इमारत के मुख्य महल की इमारत में बना रखा है। यह alwar के शासकों और सुंदर लाल बलुआ पत्थरों और सफेद संगमरमर का एक स्मारक बना हुआ है। राजस्थानी भोजन भी चखने को मिलेगा यहाँ alwar में। alwar का मावा, दूध के कलाकंद, उसके अलावा आप अपने घर में मिठाइयाँ ले जा सकते हैं alwar से। यहाँ की मिठाइयाँ बहुत प्रसिद्ध हैं, जिसका स्वाद लिए बिना आपकी यात्रा पूरी नहीं होगी। अगर आपको लोकप्रिय राजस्थानी व्यंजनों के साथ यहाँ नाश्ता मिलता है, रेस्टोरेंट के मेन्यू में पूरी दाल, बाटी, चूरमा, रबड़ी, लस्सी और गट्टे की सब्जी जैसे व्यंजन शामिल हैं, तो एक बार टेस्ट जरूर करें अगर राजस्थान में घूमने आते हैं तो। alwar शहर में जाने के लिए सर्दियों का समय सबसे बेस्ट माना जाता है। alwar में राजस्थान के किसी भी शहर से जाते हो तो alwar में घूमने के लिए कोई सीधी फ्लाइट कनेक्टिविटी तो नहीं है, लेकिन alwar का निकटतम हवाई अड्डा जयपुर है। जयपुर जाकर alwar घूम सकते हैं। इसके दौरान alwar जंक्शन alwar शहर के मुख्य रेलवे स्टेशन, यहाँ के लिए भारत के और राज्यों के प्रमुख शहरों में नियमित ट्रेनें चलती रहती हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये alwar के बारे में छोटी सी जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलता हूँ अगली और एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।